himachal कर्मचारी चयन आयोग की एक वरिष्ठ अधीक्षक को पैसे लेकर JOAIT PostCode965 के प्रश्न पत्र देने के मामले में गिरफ्तार किया गया है। मामले में खुलासा हुआ है कि प्रश्न पत्र पहले से ही हल करके रखे थे। महिला कर्मी और उसके बेटे ने ढाई लाख लेकर दलाल को हल प्रश्न पत्र प्रदान किए, लेकिन Vigilance की टीम ने रंगे हाथ दबोच लिया। क्या कहना है मुख्यमंत्री के प्रधान सलाहकार मीडिया नरेश चौहान का, सुनिए।
पूरा नेटवर्क बना दिया, सर्विलेंस पे उसका नंबर डाल के उसकी सारी कॉल जो संजय की थी वो ट्रैप कर दी गई और उसकी वार्तालाप को सारा रिकॉर्ड किया गया। और उसके ब्याह पे फिर उससे अभिलाष को Vigilance के अधिकारियों के साथ संजय से मिलने का पूरा एक प्लान बनाया गया और उस प्लान के तहत मीटिंग हुई। उसमें ये बात तय हुई थी कि अभिलाष ने कहा था कि मैं आपको पचास हज़ार रुपया दूंगा और बाकी आपको मैं पेपर देखने के बाद दूंगा और बाकी फाइनल जो पेमेंट होगी जब मैं पास होऊंगा फाइनल पेमेंट मैं आपको करूंगा। इस बात के लिए संजय जो है तैयार हो गया। तो जब ये ट्रैप किया गया तो ये सारी चीज़ें जो है रंगे हाथों वो पकड़ा गया विद कैश। ये सारा घटनाक्रम हमीरपुर के अंदर हुआ। और फिर जब बात आगे बढ़ी तो उसमें क्या था कि जो महिला थी संजय के साथ, जो एक महिला है वो खुद एक senior superintendent secrecy branch में hpssc में मुलाजिम है, वो वहाँ काम करती है जो महिला है। ये उसके द्वारा ये पेपर जो है वो ले गई, वहाँ गए, उसका बेटा भी उसमें इन्वॉल्व था। तो ये पूरा एक नेटवर्क था इनका। और और भी दो बच्चे पकड़े गए हैं जिनको इन्होंने पैसे के साथ ये अपना जो है फाइनल रेट किया था कि हम आपको भी ये पेपर देंगे और आप भी पैसे का इंतज़ाम किए। तो टोटल तीन बच्चे, अभिलाष और दो और बच्चे थे जिनके साथ ये इसका जो है फाइनल कर रहे थे। तो ये संजय का ये सारा घटनाक्रम क्या हुआ कि फिक्स हुआ कि एनआईआईटी हमीरपुर में मिलेंगे। वहाँ गए, वो एक घर के अंदर ले गया जो कॉलोनी में था, went to the house at a housing board colony. Uma Azad, Uma Azad is a lady, senior superintendent secrecy branch hpssc में काम करती थी, उसके घर में गए और उनका बेटा निखिल आज़ाद, उसने जो है ये पेपर प्रोवाइड करवाया। और ये जो पेपर प्रोवाइड कराया ये ऑलरेडी इसके जो आंसर थे वो भी सॉल्व्ड पेपर था, सॉल्व किया हुआ था। तो ये एक बज के बीस मिनट की ये घटना है। और इसके बाद उससे जो है पैसे भी रिकवर किए गए जो उसने उसको दिए थे और उन उस महिला को भी अरेस्ट किया गया है। तो यहाँ पर एक बात साफ है कि ये कुछ हो पाता, माफिया काम कर पाता या ये पेपर बिकते, इससे पहले ही जो अलर्ट मोड पे सरकार की सोच की वजह से जो पुलिस विभाग और Vigilance था उसने एक सफलता प्राप्त की है सीधे तौर पे। ये हमारी पुलिस विभाग की और मुख्यमंत्री जी की सोच की वजह से और उनके अलर्ट की वजह से ये संभव हो पाया है कि आज हमने जो है पुलिस विभाग की और मुख्यमंत्री जी की सोच की वजह से और उनके अलर्ट की वजह से ये संभव हो पाया है कि आज हमने जो है एक बहुत बड़ा स्कैम होने से पहले ही ट्रेस कर दिया और ये आगे पेपर बिकने का जो काम था और जो ऐसे लोग थे वो पकड़ में आ गए। उनके अगेंस्ट जो है कानूनी कार्रवाई पुलिस डिपार्टमेंट एफआईआर दर्ज करेगा। आगे इन्वेस्टिगेशन में और फैक्ट्स निकलेंगे कि कौन और लोग हैं, कितने और लोगों से संपर्क हुआ, ये सारी बातें खुलती जाएगी। इसके लिए हमको आपको थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा। पुलिस डिपार्टमेंट एक सीनियर अधिकारी जो है इसमें Vigilance के हैं, वो इनकी अध्यक्षता में ये सारा इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ेगा। लेकिन।
himachal से जुड़ी हर बड़ी अपडेट के लिए बने रहिए ewn24 news के साथ।